Hello friends, chocolate cake खाना किसे पसंद नहीं होता, बच्चे हों या बड़े, सभी का फेवरेट होता है चॉकलेट केक। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही tasty सा चॉकलेट केक, जिसे मैंने बनाया है सिर्फ तीन चीज़ों से। जी हाँ दोस्तों, इस केक को मैंने सिर्फ तीन ही चीज़ों से बनाया है और आप देख सकते हैं कि कितना tasty चॉकलेट केक हमारा बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। अगर पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा सॉफ्ट हमारा केक बनकर तैयार हुआ है। कोई नहीं बता पाएगा कि आपने इसे घर में बनाया है। तो चलिए बनाते हैं इस tasty सा चॉकलेट केक। तो इस केक को बनाया है दोस्तों मैंने oreo biscuit से। अब हमें क्या करना है, मैंने लिए दो पैकेट oreo biscuit और अब हमें जो इनके बीच में क्रीम लगी हुई होती है उस क्रीम को कर लेना है अलग, क्योंकि वो हमारे टॉपिंग के काम आएगी। तो इस तरीके से आप बिस्किट को खोलें और इस क्रीम को सावधानी से किसी नाइफ़ की सहायता से ऐसे हटाकर अलग कर लें। इसे अलग बाउल में रखते जाएं और सारे बिस्किट से आप इस क्रीम को रिमूव कर लें। बहुत ही आसानी से रिमूव हो जाती है ये। तो देखिए दोस्तों, मैंने सारे बिस्किट से क्रीम को अलग कर लिया है और बिस्किट को अलग कर लिया है। अब आप क्या करें, बिस्किट को हाथों से पहले थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें। इससे क्या होगा, इन्हें पाउडर बनाने में आसानी होगी। और अब इन्हें डाल लें मिक्सी के जार में। अब हमें इस बिस्किट को पीस कर इसका पाउडर बनाना है। अब जो लोग थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो वो इस समय दो चम्मच चीनी डाल सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा कम रहता है मीठा। तो देखिए मैंने बिस्किट को डाल लिया और दो चम्मच चीनी डालकर मैंने इसका एक बारीक सा पाउडर बना लिया। अब इस पाउडर को आप ट्रांसफ़र कर लें एक बाउल में और इसमें डालें नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला आधा कप दूध, या जैसे भी कंसिस्टेंसी आप बैटर की रखना चाहते हैं, मतलब उतना दूध इसमें धीरे धीरे करके डालते जाएं और मिक्स करते जाएं, कंटिन्यू चलाते रहें। हमें बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है इस केक को बनाने के लिए, केवल तीन चीज़ों से ही आप इस केक को बना लेंगे। देखिए मेरा आधा कप दूध इसमें लगा है, तो काफ़ी अच्छा बैटर हमारा हो चुका है। अब ज़्यादा करें तो आप इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दें। अब मेरे पास इस तरीके का एक टिफ़िन था जिस पर मैंने बटर पेपर लगाकर सेट कर लिया है इस केक को बनाने के लिए। बटर पेपर से क्या होता है, केक काफ़ी आसानी से निकल आता है, लेकिन अगर आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल ऑयल से ग्रीस करके भी इसको बना सकते हैं। तो देखिए करीब 10 मिनट हो गए हैं हमारे बिस्किट के पेस्ट को रखे हुए और काफ़ी अच्छा बैटर ये हो गया है। तो बस अब हमें इसमें डालना है इनो। तो मैंने ले लिया ये एक पाउच इनो। आप कोई भी फ्लेवर का इनो ले सकते हैं, जनरल वाला लें तो ज़्यादा अच्छा है। और इस पर डालें थोड़ा सा दूध, जिससे ये थोड़ा एक्टिवेट हो जाए और इसे कर दें मिक्स। बस अब हमें क्या करना है, इनो डालकर इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। इनो को मिक्स करें और मिक्स करके इस सारे बैटर को आप अपने केक वाले बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें, क्योंकि बहुत ज़्यादा रख, देर रख लेते हैं तो जो इनो का एक्टिवेशन है वो कम हो जाता है। तो देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से इनो को मिक्स कर लिया है और अब इस सारे बैटर को मैं ट्रांसफ़र कर देती हूँ अपने केक के बर्तन में।
आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर हमारा बना है। हल्का सा कर लें टैब और अब आप क्या करें, इस तरीके से थोड़ा सा बीच से गड्ढा जैसा करें और इस बैटर को साइड में कर लें। इससे क्या होगा, जब आपका cake फूलेगा तो बिल्कुल इवन बनकर तैयार होगा। जनरली कई बार ऐसा होता है कि cake बीच से तो फूल जाता है लेकिन किनारों से थोड़ा दबा रहता है, तो इससे आपका जो cake है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अब मैंने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया। बेकिंग के लिए प्री हीट करना बहुत ज़रूरी है, तो इस प्रोसेस को बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अब इस बर्तन को इसमें ट्रांसफ़र करके कवर कर दें। अब इस cake को बनने में आपको 30 से 35 मिनट ज़रूर लगेंगे। 30 मिनट बाद चेक करें क्योंकि सबकी फ्लेम अलग-अलग होती है। देखिए हमारा cake बिल्कुल इवन बनकर तैयार हुआ है। अब आप एक टूथपिक ले लें। अगर आपकी टूथपिक बिल्कुल साफ बाहर निकल आए तो समझिए cake बेक होकर रेडी है और इसे निकाल लें। अब निकाल कर आप एक इसको ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दें जिससे ऊपर की सरफेस सूखे ना, और फिर हम इसे अनमोल्ड कर लेंगे। देखिए हमारा cake ठंडा हो गया है। अब हल्का सा चाकू से स्क्रैप करें जिससे ये काफ़ी आसानी से बाहर निकल आएगा इस तरीके से। और अब किसी प्लेट पर इस तरीके से रखें और इसको उल्टा कर दें। जैसे ही हल्का सा टैप करेंगे आपका cake बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा, क्योंकि हमने इसमें पीछे बटर पेपर का इस्तेमाल किया है तो cake बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। देखिए कितनी आसानी से cake बाहर आ गया है। अब पीछे से बटर पेपर को कर दें रिमूव। तो देखिए आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा सॉफ्ट मॉइस्ट cake हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब चाहे तो आप इसकी ऐसे ही गार्निशिंग कर सकते हैं और चाहे तो इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। आप इसकी सॉफ्टनेस भी देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट cake बना है। तो अब मैं इसको करने वाली हूँ दो हिस्सों में डिवाइड। तो मैंने इस तरीके से cake को किसी प्लेटफॉर्म पर रख लिया और अब एक नाइफ़ की सहायता से आप क्या करें, पहले इस तरीके से कट मार्क लगा लें चारों तरफ। मैं आपको cake को डिवाइड करने का बहुत ही आसान और अच्छा तरीका बताने वाली हूँ। इस तरीके से चारों तरफ कट मार्क कर लें आप और फिर ले लें आप एक रील का धागा और उसे इस तरीके से फंसाएं उस कट मार्क में और ऊपर से पकड़ते हुए अपनी तरफ खींच दें। ऐसा करने से आपका जो cake है वो बहुत ही फाइन कट कर तैयार होगा, नहीं तो कई बार cake कट करते समय टूट जाता है। तो देखिए दोस्तों हमारा कितना अच्छा cake दो हिस्सों में डिवाइड हो गया है। अब जो हमने वो cake की क्रीम उतार कर रखी थी इसमें मैंने डाल दी एक चम्मच दूध की मलाई। ये ना हो तो आप दूध ऐड कर सकते हैं और अच्छे से फेंट लें और इसे जो हमने दो हिस्सों में cake डिवाइड किया था उसके बीच में लगा दें। ये हमारा टॉपिंग का काम करेगी। इस तरीके से मैंने पूरी क्रीम को cake के बीच में लगा दिया है। और अब जो दूसरा पार्ट था cake का उसको इस तरीके से रख दें। तो लीजिए cake रेडी हो चुका है। अब अगर इसको और अट्रैक्टिव बनाना है तो मैंने ले लिए थोड़ी सी chocolate थी मेरे पास। अब मैंने इस तरीके से एक बर्तन में पानी गर्म किया और उसके ऊपर एक इस कांच के बर्तन में डालकर इस chocolate को मेल्ट कर लिया। एक अच्छी फिनिशिंग के लिए इसमें डाल दिया एक चम्मच बटर, इससे बहुत अच्छी शाइन भी आ जाती है।
और बहुत अच्छा ही chocolate गनाश बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन chocolate ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डालें, अदरवाइज़ ऐसे भी ये cake बहुत ही tasty लगने वाला है। तो चलिए अब कर लेते हैं cake की गार्निशिंग। तो मैंने इस chocolate को इस cake के ऊपर इस तरीके से डाल लिया और अच्छे से ले फैला, जिससे ये चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड हो जाए इस तरीके से। आप देख सकते हैं चारों तरफ जो हमारी chocolate है काफ़ी अच्छे से लग गई है। अब मैंने थोड़ी सी chocolate बचाई थी तो उसको मैंने इस तरीके से ग्रेट करके इसके ऊपर डाल दिया, जिससे और भी दिखने में काफ़ी अच्छा लगेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा इसका। तो लीजिए दोस्तों, हमारा tasty सा chocolate cake सर्व के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा cake हमारा बनकर रेडी हुआ है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें। आप देख सकते हैं कि कितना मॉइस्ट और tasty cake हमारा ये बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी बनाइए tasty सा chocolate cake. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।